हेलो गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप लोग? अच्छे होंगे यही दुआ करती हूँ। बजासा ब्लॉग चैनल में आप लोगों का स्वागत है फ्रेंड। तो आज है दीपावली, आप सभी को मेरे तरफ से, मेरे फैमिली के तरफ से हैप्पी दीपावली। आप लोग स्वस्थ रहे, सुरक्षित रहें और सब निरोगी रहे। तो फ्रेंड यही मैं दुआ करती हूँ, जैसे दीप प्रकाश देते वैसे आप लोग चारों दिशा में प्रकाशित हो, आपकी हर इच्छाएं, हर मनोकामनाएं पूर्ण हो। तो आज हमने दीपावली की तैयारी कर ली है और आप लोग देख ही रहे हैं कुछ अलग ढंग से मैं तैयार हुई हूँ। ज़्यादा कुछ विशेष नहीं है, आप लोग देख ही रहे हैं मैं सिंपल तैयार होती हूँ। ऐसे तो आप लोग मुझे हमेशा नाइटी साड़ी में भी मिलते हैं, लेकिन ज़्यादा घर में रहती तो मैं नाइटी यूज करती हूँ। और फ्रेंड चलिए मेरे साथ आप लोग मेरे ब्लॉग्स में देखिए गुरुजी का मैंने और माता रानी की तैयारी किस प्रकार की है। तो आप लोग मेरे साथ चलिए और देखिएगा और बताइएगा आप लोग के यहाँ किस तरह से तैयारियाँ की जाती है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड, हमने अपने गुरुजी की सर सफाई कर ली है मंदिर में और जो बर्तन बासन थे सभी को साफ़ कर ली। इधर माता रानी का भी पूरा क्लीन कर दी हूँ और जो इधर आप लोग पूरा देख रहे हैं पूरे अच्छी तरह से साफ़ सुथरा मैं कर ली हूँ। ये आम का पोलो फूल माजी ला के रख दी है और यहाँ दिया है, आप लोग देख ही रहे हैं। और सभी तरह से मैंने जहाँ तक मुझे समझ आया मैंने तैयारी कर ली। और अब यहाँ मैंने अपने माता रानी की स्थापना की है, लक्ष्मी माता की, और उन्हें स्थापना की और दिया बत्ती कलश सभी को तैयार कर रही हूँ। हमने सात दिए जलाए हैं, एक अखंड दीप है और एक कलश के ऊपर जो दीप रखा जाता है वो सब रखी हूँ, आप लोग देख लीजिए। उसके बाद सभी दिए को जलाकर फिर माता रानी का श्रृंगार करूँगी। इनके श्रृंगार करने के बाद फिर फ्रेंड जो मैंने धनतेरस के दिन जो जो सामान खरीदी है वो माता रानी के सामने रखूँगी। और इसके इतना करने के बाद फिर जो मिठाई हमने लाए हैं बाज़ार से वो मिठाई मैं चढ़ा दूँगी, फिर अचवन दूँगी। और अचवन करने के बाद फिर मेरा ये पूजा पूरा संपन्न हो जाता है। और मैंने श्रृंगार के भी कुछ सामान लाए हैं, वो भी मैंने माता रानी को चढ़ा दिए हूँ। और इसे दीपावली के बाद खुद हम घर की महिलाएं यूज कर लेते हैं। तो इस तरह से माता रानी की पूजा हमने की और माता रानी से विनती भी की कि हे माता रानी, अगर हमारे पूजा में कुछ गलती सही हो तो उसे आप माफ़ करें और हमारे पूजा को स्वीकार करें। तो माता रानी तो बहुत दयालु होती हैं, ऐसे भी वो सबकी माँ है, तो ज़रूर हमारे भूल चूक को क्षमा करेंगे। तो फ्रेंड हमारा पूजा पूरा अच्छी तरह से मैंने कर ली, आप लोग देखें ही। और ये मैं चांदी के जो तार लाई हूँ उसे चढ़ा रही हूँ और इस तरह से मेरा पूजा संपन्न हुआ। सबसे पहले तो आप लोग जानते हैं कि मैं गुरु जी की पूजा करती हूँ, उनके बाद ही किसी देवी देवता की करती हूँ। तो सबसे पहले मैंने गुरु जी की पूजा की और उसके बाद माता रानी की पूजा की और इनके इन्हें पूजा करने के बाद इनकी जो प्रसादियाँ हैं वो आज हम लोग उठाते नहीं हैं, यहीं छोड़ देते हैं। और गुरु जी को जो हमने प्रसादी चढ़ाए हैं फ्रेंड, उसे सब घर के फैमिली को बांटेंगे, जो जो घर में है उन सभी को मैं प्रसाद दे दूँगी। और देखिए मेरे ब्लॉग्स में बने रहिए, अच्छा लगेगा क्योंकि मेरा ब्लॉग्स आज का कुछ खास है। हाँ, थोड़ा घर में अंधेरा है, लाइट नहीं है, लेकिन दीप की रोशनी से कुछ प्रकाश आ रहा है, तो इसी से वीडियो मैं शूट कर रही हूँ। तो आप लोग मेरे घर में जो पूजा मैं कर रही हूँ उसे आप लोग देखें और मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा और बताइएगा आज का मेरा वीडियो कैसा रहा। और देखिए मैं माता रानी से हाथ जोड़कर विनती करती हूँ और अपनी गलती सही जो भी मुझसे भूल चूक हो उसे क्षमा मांगती हूँ। और इस तरह से मेरा पूजा संपन्न हो गया फ्रेंड। तो अब मैं आप लोगों से विदा लेना चाहती हूँ। आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा किस तरह से रहा मेरा दीपावली पूजा, लक्ष्मी पूजा। आप लोग ज़रूर मुझे सजेस्ट करिएगा और बताइएगा कि मैंने क्या गलती की और क्या गल सही की है। तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोग इतना ज़रूर करिएगा फ्रेंड। तो अब मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ, लेकिन आप लोग मेरे ब्लॉग्स को छोड़कर अभी मत जाइए, देखिए और बताइएगा ज़रूर। और चलिए चलते हैं, आप लोग भी मेरे गुरुजी का प्रसादी ले लें। और यहाँ मैं माँ जी बाबूजी को प्रसादियाँ दे देती हूँ। माँ जी बाबूजी जो प्रसादी थोड़ा मैं आप लोगों को यहाँ पहले दिखला देती हूँ जूम करके कि ये देखिए इस तरह से हमने माता रानी की पूजा की और क्या-क्या मैंने चढ़ाए, कलश तैयार की, फिर माता रानी को ये श्रृंगार की। और इस तरह से आप लोग पूरे पूजे को मेरे देख लीजिए और बताइएगा ज़रूर, कमेंट ज़रूर करिएगा। जो जो मैंने सामान लिए सब यहाँ देख लीजिए। मैंने लड्डू, धनिया और चांदी के तार, श्रृंगार के सामान बहुत कुछ मैं ली हूँ फ्रेंड, आप लोग ज़रूर बताइएगा। और ये मेरा वीडियो कैसा रहा कमेंट ज़रूर करिएगा। तो चलिए अब माँ जी बाबूजी आप सभी को मैं प्रसादी बांट देती हूँ, आप लोग प्रसादी ग्रहण करें और मुझे आशीर्वाद दे कि मेरी भी जो कुछ दुख दरिद्र हो वो दूर हो और सभी निरोग रहे, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं आप लोग से भी मांगती हूँ। और मेरे हाँ मेरे चैनल को सपोर्ट करें। अगर जो नए फ्रेंड आ रहे हैं मुझसे जुड़ने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करें, साथ में लाइक कमेंट भी करें और बेल घंटी को तो ज़रूर प्रेस करें और ताकि ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोग को सबसे पहले मिले। यहाँ माँ जी मेरी प्रसादी लेने के लिए तैयार हो गए हैं और बाबूजी भी देखिए यहाँ बैठकर टीवी देख रहे हैं। तो अब मैं चलती हूँ।
हाँ तो फ्रेंड मैंने पूजा कर ली, आप लोग मेरे पूजा देखे मैंने किस तरह से की और जो जितना तक मुझे माता रानी की पूजा करने की विधि विधान मालूम थे उस तरीके से मैंने की। अगर मुझसे कुछ गलती भूल चूक हुए हो तो फ्रेंड आप लोग मेरा वीडियो देखकर ज़रूर कमेंट करिएगा और कहाँ मैंने गलती की हो की हूँ और कहाँ नहीं, और हम मेरा पूजा कैसा रहा ये आप लोग ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं ज़्यादा अपने गुरु जी की पूजा करती हूँ और उन्हीं पर मेरा ध्यान ज़्यादा रहता है। तो आप लोग ज़रूर बताइएगा कि माता रानी की पूजा करने में मुझसे कुछ कमी तो नहीं हुई। और देखें ही मैंने माता रानी की पूजा किस तरह की मैंने उनके फूल फल, पहले तो मैंने मूर्तियाँ गंगा जल से उन्हें स्नान कराई अपनी फ़ोटो को, और उसके बाद उन्हें चुनरी टीका सिंदूर जो होता है वो मैंने की। और फिर उसके बाद धनतेरस के दिन जो मैंने सामान लाई थी वो सब सामान उन्हें चढ़ाई। मैंने चांद चांदी के तार लाई थी, आप लोग से मैं बोली ही कि मेरी अभी परिस्थिति कुछ ठीक नहीं है, तो मैंने सिर्फ चांदी के तार ही ली और लड्डू देखे ही, कौड़ी जो होता है वो चढ़ाई और धनिया थे तो माता रानी को बहुत पसंद है तो मैंने वो भी चढ़ाई। आप लोग देखे ही, हाँ आप लोग तो मेरा वीडियो देखे ही फ्रेंड, लेकिन आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा कि मेरा पूजा क्या सही, क्या मैंने पूजा सही तरीके से की, सजेस्ट आप लोग करिएगा। और अब मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ, फिर अगले दिन भैया दूज, गोवर्धन पूजा ये सब आने वाला है, तो मिलते हैं अगले वीडियो का इंतज़ार करिएगा। और थैंक यू, टेक केयर। आज मेरा रेसिपी में बना है फ्रेंड, मैंने खीर बनाई क्योंकि माता रानी खीर ज़्यादा पसंद करती है, तो इसलिए मैंने अपने घरों में खीर और पूड़ी बनाई हूँ। और फ्रेंड आप लोग ज़रूर कमेंट करके मुझे सजेस्ट करिएगा कि मेरा आज का पूजा, माता रानी की पूजा, दीपावली की पूजा मेरा कैसा रहा। तो थैंक यू, टेक केयर। आप लोग खुश रहे। ये दीपो उत्सव हमेशा आप लोगों के।
आप लोगों को खुशियाँ अपार देते रहे और।